दो मिलियन अभी पॉस करूँ चलो देखो कैसे करते हैं क्या लिखा है दो मिलियन पाँच सो पचास हजार तीन सो छे हमको पता है इंटरनेशनल नंबर कैसे होते हैं तीन तीन नंबर एक साथ लिखे जाते हैं और कॉमा लगाया जाता है तो पहले क्या लिखा है दो मिलियन देखो पहले ऐसे बिंदी रख लो पॉस कर एक मिनट को पता है कि तीन तीन के तीन तीन नंबर एक साथ लिखे जाते हैं और कॉमा लगाए जता है इंटरनेस्टल नमबर में 3-3 के नमबर के जोड़े बनते हैं ठीक है दोडोक नहीं होते हैं वो 3-3 नमबर लिख के तब कॉमा लगता है तो देखो पहले तो हमने 3-3 बिंदी जे सबतों में लिखे तो अंकों में लिखने के लिए तीनसोचे ये एकाई दाई शेकडा वाले नमबर हैं इनको ऐसे ही लिख लिया अब ये दूसरा जो होता ही हजार वाला होता है हजार वाले में इसके साथ क्या लिखा है पाँच सोपचार तो पाँच सोपचार तीनों बिंदी पे सेट हो जाए की नहीं फाच отдब या direct लिख्ण हो गिया कि न थाए आप इंटरनेशनल में और हमको बदलना किसमे इनडियन में तो हमको इंड्यनं में पता इस सारे नमबर एस सी उतार लो ऍैसे उतार लिया लेकिन इसको हम कैसे चैंज करेंगे इनडियन वर में क्या होता है इकाई दाहाई उसके बाद कॉमा सैकड़ा अकेले कॉमा फी हजार दसजार कॉमा फी लाख दस लाख समझ में आए कि नहीं कैसे कर नवर्ट किया सबसे पहले इनको वर्ट से नंबर में लिखो नंबर में लिखने केले पहले हमको पता यहां 43 कि नंबर साथ में लिखे जाते कॉमा लगता ह। मिलियन के साथ दो क्या लेकिने सक्तर ना कई सेकरा लेकिकन स्एकरा में जो जैसे लिखा वासे शेटु कर शह एकाई जीरो दाई तीन सैकडा ऐसे लिख लिया कि नहीं लिख लिया उसके बाद जब इंडियन में lig में कनवर्ट करेंगे तो सेम नमबर ऐसे उतार लेंगे उतारने के बाद उसमें जैसे कॉमा लगता है एकाई दाई उसके बाद कॉमा सैकड़ा अकेले हजार दस जार पे कॉमा लाख दस लाख पे कॉमा फिर करोर दस करोर उसके बाद कॉमा समझ में आया की नहीं समझ में है एक और नमबर जैसे ले लो जैसे हमने कहा 3 million, देखना, 3, तोरा पोन उपर करो, 3 million, 3 million 33, जैसे ये नमबर लिखा है, आई इसको हमको बदलना हैं Indian में, कैसे करेंगे, अभी तो ये शब्दों में लिखा है, ये तो international में भी नमबर में नहीं लिखा, ऐसे लिखेंगे, तो हमको पता है, जब million लिखा है, सब तीन तीन के लगा लो, देखो लगा लिया, अब देखो, मिलियन के साथ के वल क्या लिखा है, बोलो, तीन में इकाई दहाई होती है, सैकड़ा होता है, के वल क्या होता है, इकाई, तो इकाई अगर इनमें देखे तो इकाई वाली बिंदी कौन सी है, ये वाली वाली, तो हजार वाले ये कॉलम है मानों ये मिलियन वाला ही हजार वाला ये इकाई दाई सैकड़ा वाला तो हजार वाले कॉलम में केवल क्या लिखा है तीन अब इसमें इकाई दाहाई है नहीं तो दाहाई और सैकड़ा पर क्या लिखेंगे 0 0 1 के वाल समझ में आए की नहीं अब last में 1 काई दाई सेक्ड़ा में के वल क्या लिखा है 3 3 1 के वल 3 0 0 समझ में आए की नहीं अब इनको अगर हमको इंडियन में कनवर्ट करना हमको पता है किसी नमबर के आगे जब 0 लिखे हो तो उनकी कोई value नहीं होती है तो वो कैसे लिखेंगे अब 3003 003 ये दोनों ये 0 हट जाएंगे समझ में आया कि नहीं आप कैसे करेंगे एकाई दाई पर कॉमा फिर सेकड़ा केले फिर हजार दस जार पर कॉमा लाख दस लाख पर कॉमा तो कैसे पढ़ेंगे फिर सेकड़ा हजार दस जार लाख तो 30,3003 समझ में आया कि नहीं कैलों होगे कि नहीं कैसे लिखेंगे 30,3003 दन हो गया आ गया कि नहीं आ गया बोलो बताओ आ गया दन करो वीडियो